जनपद रामपुर शाहबाद के ग्राम रुस्तमपुर में तालाब पर अवैध कब्जा करने का मामला सामने आया। प्रधानमंत्री द्वारा जल संचयन के लिए तालाबों की खुदाई के अभियान में अवैध कब्जे आड़े आ रहे हैं। रुस्तमपुर में भी तालाब पर कब्जे तेजी से किए जा रहे हैं। राजस्व विभाग अवैध कब्जा करने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रहा है। तालाब पर कब्जे की शिकायत जयवीर यादव, चंद्रभान यादव आदि ने कई बार मुख्यमंत्री पोर्टल और एसडीएम से की है, परंतु कोई कार्रवाई नहीं हुई। लेखपाल और कानून को खाना पूरी कर लौट जाते हैं। इस अवैध कब्जे से किसानों को खेती करने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि आबादी देरों का पानी किसानों के खेतों में खड़ी फसलों में भर रहा है, जिससे फसलें सड़ जाती है, जिससे भारी मात्रा में नुकसान हो रहा है। किसान पर्याप्त रूप से फसल को खाद भी नहीं दे पा रहा है। तालाब का गंदा पानी खेतों में आने से खेत की मिट्टी भी खराब हो रही है। प्रधानमंत्री जल संचयन के लिए देश में 22 जून से अभियान चलाया जा रहा है, लेकिन आए दिन कब्जों के कारण तालाब का अस्तित्व खत्म होता जा रहा है। रुस्तमपुर में पूर्वी दिशा में सबसे बड़ा तालाब था। कुछ लोगों से सड़क से तालाब की तरफ अपने मकानों का निर्माण कर लिया है। पिछले हिस्से में तालाब में निर्माण गुपचुप तरीके से चलता रहता है। इसी तरह गांव के पूर्वी दिशा की तरफ बने तालाब पर आबादी नजर आने लगी है। लोगों की जुबान पर यही सवाल है कि आखिर राजस्व विभाग कार्रवाई क्यों नहीं करता है। गांव के लोगों ने तालाब पर अवैध कब्जा हटवाने के लिए तहसीलदार को पत्र लिखा है, लेकिन इसके बावजूद कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। रुस्तमपुर में तालाब की जगह आबादी ने ले ली है। ग्रामीण कहते हैं कि तालाब से कब्जा हटाने के लिए सीएम पोर्टल पर शिकायत भेज चुके हैं।
आपका नाम?
चंद्रभान जी।
क्या समस्या है आपकी?
आपके हमारे खेतों में तालाब का पानी आ रहा है साहब। कई बार हमने एप्लीकेशन दे दी, लेखपाल और कानी को खाना पूरी करके चले जाते हैं यहाँ से।
तालाब में पानी का क्यों आ रहा है खे खेतों में आपके ये?
खेतों में ही आ रहा है साहब, पालन से पूरा तालाब पड़ता हुआ आ रहा है। कई बार हमने शिकायत दी, मकान बना लिए हैं लोगों ने, अवैध कब्जा कर लिया है और बड़े बड़े कर रहे घर के लोग हैं, हमारी कोई सुनवाई नहीं आ रही है।
मकान मकान बना
शिकायत करी आपने कहीं पे इसकी?
कई बार शिकायत करी साहब हमने, डीएम को भी और एडीएम साहब को भी और लेखपाल साहब को भी।
D M S D M
काटिए।
तहसील सावा जिला रामपुर।
क्या समस्या है आपकी?
यही समस्या है कि इसमें हमारी जो खेती बंजर रह रही है और इसमें पूरे गांव को पानी तालाब हो पीछे बाकी तालाब की जगह जब पट गया वो तालाब तो पूरा गांव का पानी खेतों में आ रहा है। तालाब तो रहा ना, इस वजह से पूरा पानी हमारे खेतों में और खेतों की ज़मीन सब बेकार हो गई।
अवैध कब्जा कर रखा है तालाब में मकान।
और घूर वूर डालना है और मकान भी बना के खड़े कर दिए हैं लोगों ने। इसकी शिकायत करी, डीएम साहब को भी करी थी, एसडीएम साहब को भी करी थी, तहसीलदार को भी करी थी, फ़ोन पे भी बात करी थी।
इसकी शिकायत करी आपने?
उन्होंने कहा खाना पूरी करके कि हमने इंक्वायरी करी है, वो सही है। हम यही कहते रहे, यही अरदास लगाते रहे, साहब आप मौके पर आके इंक्वायरी करें, आप मौके पर आके उसकी जांच करें, आप दोषी अगर हम हैं या वो हैं, वो मौके पर इंक्वायरी करें।
जांच किसने करी थी इसकी?
कानून को लेखपाल आए थे और वो अपने खाना पूरी करके चाय नाश्ता करके और अपने।
एक बार जो बोले।